तो दोस्तों ड्रामे की शुरुआत में हमें हमारे इस ड्रामे का मेन लीड जिसका नाम कि स्टेफन होता है और फीमेल मेन लीड एना दिखाए जाते हैं, जो एक दूसरे के साथ इंटीमेट हो रहे होते हैं और इसी तरीके से ये एक पूरी नाइट एक दूसरे के साथ स्पेंड करते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि फाइनली अब छः साल बीत चुके थे और हमारा स्टेफन आज भी उस लड़की को ढूंढ रहा था जिसने उसके साथ पूरी नाइट स्पेंड की थी। वो अपने मैनेजर से बोलता है कि किसी भी हालत में तुम इस लड़की को ढूंढ कर लेकर आओ। तो दूसरी तरफ हम हमारी फीमेल मेन लीड एना को देखते हैं जिसकी दो क्यूट से बच्चे होते हैं। एक का नाम रहता है जो तो दूसरे का नाम रहता है बेली। जो और बेली का केक खाने का बहुत ज़्यादा मन था तो वो अपने मॉम को ये बात बताते हैं, जहाँ पर उसकी मॉम उससे बोलती है कि ठीक है मैं लेकर आती हूँ, लेकिन तुम कहीं भी मत जाना, यहीं पर रहना। और इतने में ही वहीं पर ही एंट्री हो जाती है स्टेफन की। जो और बेला को अकेले देखकर वहां पर तो किडनैपर्स आते हैं जो उन बच्चों को लालच देने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो दोनों के दोनों इतने स्मार्ट होते हैं कि उन्हें देखते ही समझ जाते हैं कि आप किडनैपर हो। लेकिन जैसे ही वो किडनैपर उसे किडनैप करने वाले होते हैं तभी वहां पर स्टेफन आ जाता है एंड उन दोनों बच्चों की नज़र जैसे ही स्टेफन पर पड़ती है ना तो वो दोनों के दोनों उससे बहुत ज़्यादा इंप्रेस हो जाते हैं और उसके बाद उसको डैड कहने लग जाते हैं। लेकिन स्टेफन उनसे कहता है कि अरे बेटा, ऐसे रैंडम इंसान को तुम अपना डैड कैसे बोल सकते हो, तुम्हारे पेरेंट्स कहाँ हैं? तो बेली कहने लग जाती है कि अगर आप हमारे डैड नहीं बने तो हम ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाएंगे और कहेंगे कि आप हमें किडनैप करना चाहते हैं, और ऐसे ही करके बेली रोने लग जाती है। तभी वहाँ पर आती है हमारी एना और एना जैसे ही दूर से ही देखती है ना तो ज़ोरदार से तरीके से वो केक फेंक कर मारती है स्टेफन के मुंह पर और उसके बाद उसके पास आकर बता बोलती है कि बताती हूँ मैं तुम्हें, क्या करना चाहते हो तुम, बच्चों को किडनैप करना चाहते हो, किस किस्म के घटिया इंसान हो, कपड़े तो ठीक ठाक पहने तुम्हें, फिर भी तुम्हें बच्चों के इस तरीके से चोरी करने का बहुत मन करता है। और इधर स्टेफन उसकी बातों को सुनकर एकदम हैरान परेशान, जो चीज़ बेचारे ने की भी नहीं थी उसका इल्ज़ाम उस पर लग रहा था। लेकिन कुछ ही देर बाद एना को सब चीज़ पता चल जाती है तो वो दोनों के दोनों एक रेस्टोरेंट में बैठकर एक दूसरे से बातें करने लग जाते हैं, जहाँ पर जो और बेली अपनी मॉम के पीछे ही पड़ जाते हैं कि हमें इन्हें अपना डैड बनाना है। एना उन्हें बोलती है कि तुम्हारा दिमाग कुछ ख़राब हो गया है क्या, किसी रैंडम इंसान को जिसे मैं जानती भी नहीं हूँ तुम उसके लिए ये सारी चीज़ें बोल रहे हो। तो उधर ही स्टेफन जैसे ही उनकी तरफ देखता है ना तभी उसे अपनी मॉम की याद आती है। अब उसकी मॉम उसके पीछे पड़ रखी थी कि तुम बहुत ज़्यादा बड़े हो गए हो तो अब तुम्हें जल्दी से तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए और साथ साथ बच्चे भी। लेकिन स्टेफन तो अभी भी उस लड़की को ढूंढ रहा था जो उसे छः साल पहले मिली थी, जिस वजह से उसने आज तक शादी नहीं की थी। लेकिन तभी उसके दिमाग में ख्याल आता है कि क्यों ना वो एना को अपनी मॉम के सामने अपनी वाइफ बनाकर इंट्रोड्यूस करवाए और साथ साथ उसके बच्चों को अपने बच्चे बनाकर, क्योंकि अगर वो ऐसा करेगा तो उसकी मॉम उसे फोर्स ही नहीं करेगी ना ही शादी करने के लिए और ना ही बच्चे करने के लिए। तो इन सारी बातों को सुनकर जो स्टेफन होता है वो उससे कहने लग जाता है कि बच्चे तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन एना उससे शादी करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती है और कहने लग जाती है कि मेरा हस्बैंड मुझे काफ़ी यंग एज में ही छोड़कर चला गया था और मेरे दो दो बच्चे हैं, तुम्हें पता है हमारा खर्चा कितना है? और मेरे बच्चों के सामने ये सारी बातें कहकर उनको भड़काओ मत, समझे तुम? तो उसकी बातों को सुनकर स्टेफन उसे बोलता है कि ये सारी बातें भी कोई प्रॉब्लम वाली है क्या? मेरी मॉम भी है, एक नंबर की ड्रामेबाज है, मेरे सामने एक्टिंग करती रहती है और तुम्हें पता है मेरी बहन कितनी खर्चीली है, हम दोनों की फैमिली सिचुएशन तो एक दूसरे की फैमिली सिचुएशन से रेजोनेट हो रही है, तो इसलिए मुझे लगता है कि हम दोनों को जल्द से जल्द शादी कर लेनी चाहिए। तो बच्चे जैसे ही ये सारी बातें सुनते हैं ना तो बहुत ज़्यादा खुश जाते हैं, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि बहुत ही जल्दी उन्हें उनका डैड मिल जाएगा और इसीलिए वो अपनी मॉम से बोलने लग जाते हैं कि आप प्लीज़ इनसे शादी कर लीजिए ना। लेकिन एना को इस टाइम पर बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था उस पर, क्योंकि वो उसके लिए एक अनजान आदमी था। तो वो कहने लग जाती है कि नहीं, मुझे इन सब चीज़ों पर इंटरेस्ट नहीं है, तो इसीलिए बेहतर यही होगा कि आज के बाद तुम कभी भी मेरे सामने ना आओ। ऐसा ही कहकर वो अपने दोनों बच्चों का हाथ पकड़ती है और उन दोनों को ही वहाँ से लेकर चली जाती है। कुछ ही देर बाद वो जैसे ही अपने घर पे जाती है तभी उसकी स्टेप मदर उसके सामने आती है और उसे देखकर कहने लग जाती है कि तुम्हारी अब इस घर पे कोई भी जगह नहीं है, तुम्हारे डैड ने इस घर की सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम पर कर दी है, तो मैं बिल्कुल भी तुम्हें इजाज़त नहीं दूंगी इस घर पे रहने की। बेचारी एना को बहुत ज़्यादा बुरा लगता है क्योंकि उसकी मॉम तो थी नहीं और साथ ही उसके डैड ने भी उसके साथ इतना बुरा किया था। अब वो अपने दोनों बच्चों को लेकर कहाँ जाती, उसे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी उसके बच्चे उसे बोलते हैं कि मॉम, सबने हमारा साथ छोड़ दिया है, लेकिन डैड अभी भी हैं, अब वो पक्का आपकी हेल्प करेंगे। लेकिन एना उससे बोलती है कि नहीं, मेरे और दोस्त भी हैं, मैं उन्हें कॉल करके हेल्प मांगती हूँ। लेकिन जैसे ही उनसे हेल्प मांगती है तो वो सभी उसे इग्नोर कर देते हैं। अब उसके पास कोई भी चारा नहीं रहता है और उसे स्टेफन के साथ बात करनी पड़ती है। लेकिन स्टेफन के अकॉर्डिंग उससे पहले शादी करनी पड़ रही थी और जिसकी वजह से वो फटाफट से जाकर अपने मैरिज सर्टिफिकेट बनवाते हैं। बट ये बात वो दोनों पे जाते थे कि वो दोनों के दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं और ये मैरिज सिर्फ और सिर्फ उनके बीच में समझौते के लिए हुआ है। लेकिन जो और बेली को क्या था, वो तो बहुत ज़्यादा खुश थे क्योंकि उन्हें एक डैड मिल गए थे जो कि इतने ज़्यादा हैंडसम और इतने अच्छे थे। वो दोनों के दोनों एक दूसरे से बोल रहे होते हैं कि कल तो हम स्कूल में जाकर सभी को बताएंगे कि हमारे भी डैड है। तो एना उनको शांत होकर बैठने के लिए बोलती है और कुछ ही देर बाद उनके लिए डिनर बनाकर आ जाती है, जहाँ पर एना के हाथ का बना हुआ खाना स्टेफन को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और वो सोचने लग जाता है कि आज तक अपनी मॉम के लिए और अपनी बहन के लिए वो हमेशा वो खाना बनाता था, लेकिन फर्स्ट टाइम किसी ने उसके लिए खाना बनाया है और वो भी इतना अच्छा। एना जैसे ही घर को देखती है तो कहने लग जाती है कि इतने खड़े बड़े घर पे तुम रहते हो, इतने बड़ा घर कैसे ले लिया तुमने? तो तभी स्टेफन उसे बोलता है कि अरे ये मेरा थोड़ी ना है, ये मेरे बॉस का है, एक्चुअली में मैं उनका ड्राइवर हूँ ना, इसीलिए मैंने बहुत ही सस्ते में उनसे रेंट में ये घर तब तक के लिए लेने के लिए लिया है। स्टेफन की बातों को सुनकर एना सोचने लग जाती है कि तुम्हारे बॉस तो सच में बहुत ही दिलदार है, इतनी मदद करते हैं तुम्हारी। नेक्स्ट डे जैसे ही स्टेफन अपने ऑफिस में जाता है तभी उसका भाई उसके पास आता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि मैंने सुना कि तुमने शादी कर ली है, बहुत ही स्ट्रेंज है।
छः साल से तुमने शादी नहीं की और आज अचानक से एक ऐसी औरत से शादी कर ली जिसके दो दो बच्चे भी हैं। तभी वहाँ पर उन्हीं के ऑफिस में काम करने वाला एक एम्प्लॉय आता है और पूछने लग जाता है कि आपने मैडम को शादी का गिफ्ट क्या दिया। तो ऐसे ही कहकर वो सोचने लग जाता है कि उसने बॉस के साथ इतना भी फ्रैंक नहीं होना चाहिए। ऐसा ही कहकर जब जाने वाला होता है तभी स्टेफन उसे रोकता है और उसके बाद उससे कहने लग जाता है कि तुम मुझे कुछ आइडिया दो, आखिरकार मैं उसे क्या गिफ्ट कर सकता हूँ जो उसे पसंद आए। नेक्स्ट डे स्टेफन एना को अपने साथ लेकर उसे शॉपिंग करवाने के लिए लेकर जाता है। एना उसे बोलती है कि यहाँ पर कितनी महंगी चीज़ें मिलती है, तुम्हें पता है तुम्हारा बजट इतना नहीं है, समझी। तो स्टेफन उसे बोलता है कि तुम ना ज़्यादा टेंशन मत लो, बॉस है ना, वो हमारा सारा खर्चा उठा सकते हैं। जिसके बाद एना उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाती है। जैसे ही वो वहाँ पे एक बैग का प्राइस पूछती है तो उसे पता चलता है कि ये कितना ज़्यादा महंगा है, तो वो उसे लेने के लिए मना कर देती है। लेकिन स्टेफन उसे बोलता है कि तुम ले लो, तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो। एना उसे बोलती है कि हमेशा अपने बॉस के दम पर इतना फुदकते रहते हो, ठीक है मैं मानती हूँ कि वो अच्छे हैं, लेकिन इस तरीके से उनके पैसे उड़ाना ये तो गलत बात है ना। तभी हम देखते हैं कि उस शॉप में एक बात करने वाली एक जो लड़की होती है वो बहुत ही बुरी होती है और वो बहुत ही बदतमीज़ी से उनसे बात कर रही होती है। तभी यहाँ पर एंट्री होती है स्टेफन की बहन की, जिसका नाम की सना था। और सना जैसे ही वहाँ पर आती है तो अपने भाई को देखती है और स्टेफन की नज़र उस पर पड़ते ही समझ जाता है कि पक्का कुछ तो गड़बड़ करने वाली है ये, और कहीं इसको ना बता दे कि वो ही इस कंपनी का प्रेसिडेंट है। वो वहाँ पर से भागने वाला होता है, तभी सना उसे रोक कर कहने लग जाती है कि अरे भाई मुझे देखकर इस तरीके से भाग क्यों रहे हो। और एक सेकेंड, ये लड़की और ये दो बच्चे कौन है? तभी जो हमारा जो होता है और हमारी बेली होती है वो दोनों के दोनों सना पे चिपक जाते हैं और कहने लग जाते हैं कि आप हमारी आंट है, ये हमारे डैडी है। अब इन सारी बातों को सुनकर सना एकदम शॉक हो जाती है और कहने लग जाती है कि क्या बात कर रहे हो तुम, मतलब ये बंदा छः साल से शादी नहीं कर रहा है और अचानक से आज इसने शादी कर ली और साथ साथ इसके दो बच्चे भी हैं। तभी हमारी जो सना होती है वो एना के पास जाती है और उसके बाद उसे देखकर कहने लग जाती है कि अरे तुम तो मेरी सिस्टर इन लॉ हो, तुम्हें जो कुछ भी चाहिए ना तुम वो ले लो, मैं तुम्हें गिफ्ट करूंगी। एना उसे बोलती है कि नहीं नहीं इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से सना उसे सारी सच्चाई बताने वाली होती है, तभी उसका भाई उसे चूटी काट देता है और उसे चुप रहने के लिए बोलता है। तभी हमारी जो सना होती है जैसे ही वो एना के साथ बाहर आती है तो कहने लग जाती है कि आखिरकार भाई के साथ आपकी फर्स्ट मीटिंग कैसे हुई थी। तो एना कहती है कि तुम्हें ना ही पता हो तो ही बेहतर है, बाय द वे तुम्हारे भाई कहाँ रह गए? तो सना उसे बोलती है कि भाई आने वाले होंगे, लेकिन तुम्हें पता है कि भाई बेचारे छः साल से एक लड़की का वेट कर रहे हैं, उसकी वजह से भाई ने छः साल से शादी नहीं की, इतना प्यार करते थे उसे। वो उस लड़की के साथ होटल में मिले थे। जैसे ही एना उस होटल का नाम पूछती है तो उसे याद आता है कि वो भी छः साल पहले उसी होटल में गई थी, बट उसके बाद सोचने लग जाती है कि पक्का ये कोई कोइंसिडेंस होगा, आखिरकार ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि वो स्टेफन को जानती हो। कुछ ही देर बाद हम देखते हैं कि वो दोनों के दोनों बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लेते हैं और एक दूसरे के साथ ही होते हैं। स्टेफन जो था वो एना को देख रहा था और इसी बीच में दोनों के दोनों का केस होने वाला होता है। तभी वहाँ पर हमारी बेली और जो आ जाते हैं। अपने मॉम डैड को ऐसा देखकर अपनी आंखें बंद कर कर फटाफट से शर्मा कर वहाँ से भाग कर चले जाते हैं। तो तभी जो एना होती है कहने लग जाती है कि बच्चों के सामने तो ये सब मत किया करो। इतने में स्टेफन उसे बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए कुछ गिफ्ट लेकर आया हूँ। वो उसे एक नेकलेस गिफ्ट करता है और जैसे ही उसके क्लोज जाता है तो उसके बाद सोचने लग जाता है कि ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं इस लड़की से पहले भी कहीं मिला हूँ, बट ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है। तभी हमारी जो एना होती है वो उससे कहने लग जाती है कि तुम्हें इतना महंगा नेकलेस लेने की क्या ज़रूरत थी, तुम जानते हो ना कि तुम एक ड्राइवर हो और तुम्हारी इतनी इनकम नहीं है, हमें आगे के लिए पैसे सेव करने पड़ेंगे। By the way thank you so much, मैं भी पूरी कोशिश करूँगी बहुत सारे पैसे जमा करने की ताकि हम अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से जी सकें। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि हमारी जो एना होती है वो कुछ पैसे देती है स्टेफन को और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि इससे तुम्हें जो भी लेना है तुम वो ले लेना। वैसे मैं जानती हूँ कि तुम मुझ पे और मेरे बच्चों पे बहुत ज़्यादा खर्चा करते हो, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है तुम्हारे लिए कुछ करने का। इसी तरीके से जो और बेली अपने मॉम डैड को देख रहे होते हैं, उन्हें तो ऐसा लगता है कि दोनों की लव स्टोरी आगे बढ़ेगी नहीं जब तक वो कुछ नहीं करेंगे, इसलिए वो दोनों के दोनों एक्टिंग करने लग जाते हैं और अपने मॉम डैड के पास आकर रोने लग जाते हैं और कहते हैं कि आप दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ क्यों नहीं सोते हो, हमने सुना है कि जो कपड़ी है कि मुझसे दूर रहो। ऐसा ही कहकर वो वहाँ से उठने वाली होती है। तभी स्टेफन उसे बोलता है कि इतना घबराने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी अब हम दोनों की शादी हो चुकी है तो तुम्हें मेरे साथ जो करना है तुम कर सकती हो। इतने में ही वहाँ पर जो और बेली भी आ जाते हैं और कहने लग जाते हैं कि मॉम हमें स्कूल जाने के लिए देर हो रही है, लेकिन लगता है कि मॉम और डैड एक दूसरे से के साथ टाइम स्पेंड करें, इसलिए अब हमें खुद ही स्कूल जाना पड़ेगा। ऐसा ही कहकर दोनों ही स्कूल के लिए निकल पड़ते हैं और थोड़ी देर बाद हमारी जो एना होती है वो भी वहाँ जाने के लिए निकल पड़ती है और कुछ ही देर बाद जैसे ही अपने जॉब पर जाती है तभी उसके बॉस से बोलते हैं कि उसे आज एक प्रोजेक्ट के सिलसिले से एक आदमी से मिलना पड़ेगा और उसे ये बात मेक श्योर करनी पड़ेगी कि वो उससे उस कॉन्ट्रैक्ट को पेपर को साइन करवा दे। तो जैसे वो वहाँ पर जाती है तभी वो आदमी हमारी जो एना होती है उसे ड्रिंक करने के लिए बोलता है। एना ड्रिंक कर भी लेती है क्योंकि उसे पता था कि अगर वो ड्रिंक नहीं करेगी तो वो आदमी पक्का उसके कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए मना कर देगा और इस टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट साइन करना उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। थोड़ी देर बाद वो बुढ़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन तो कर देता है लेकिन उसके बाद हमारी एना से बदतमीज़ी भी करने लग जाता है। तभी वहाँ पर एंट्री हो जाती है स्टेफन की और स्टेफन वहाँ पर कुछ आदमियों को लेकर आता है जो उस बुढ़े को अच्छा सबक सिखाते हैं और कुछ ही देर बाद उसको वहाँ से बाहर फेंक देते हैं। तभी जो हमारी एना होती है वो स्टेफन का हाथ देखती है तो उससे खून निकल रहा होता है। वो उसके हाथ पर दवाई लगाती है और कहती है कि अपना ध्यान रखो। तो तभी स्टेफन जो होता है वो उसे कहता है कि तुम मेरी केयर कर रही हो। एना उससे बोलती है कि केयर तो पता नहीं, लेकिन जितनी केयर तुम मेरी करते हो उतनी आज तक किसी ने नहीं की है।
नेक्स्ट डे ये सारी चीज़ें एना अपनी बेस्ट फ्रेंड को भी बताती है और उसे बताती है कि किस तरीके से उसने एक अनजान आदमी के साथ शादी कर ली जो अब इतना अच्छा है, जो कि उसकी और उसके बच्चों की इतनी ज़्यादा केयर करता है और उसकी इतनी ज़्यादा फिक्र भी। बट उसे ये बात समझ नहीं आ रही है कहीं ये कोई ड्रामा तो नहीं है। तो उसके दोस्त उससे बोलते हैं कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो स्टेफन होता है वो घर पे अपने बच्चों के लिए खाना बना रहा होता है। तभी उसका मैनेजर उसे बताता है कि उसे उसी रेस्टोरेंट में जाना पड़ेगा जहाँ पर एना काम करती है। तो स्टेफन उसे बोलता है कि तुम बिल्कुल भी टेंशन मत लो, हमें कोई ना कोई प्लान बनाना पड़ेगा और उसी के अकॉर्डिंग हम चलेंगे। डेफिनेटली उसे नहीं पता चलेगा कि मैं इस कंपनी का प्रेसिडेंट हूँ, बस हाँ हमें अपनी एक्टिंग पर भी ध्यान देना पड़ेगा। कुछ ही टाइम बाद हम देखते हैं कि फाइनली वहाँ पर बहुत सारे सीईओ आए हुए थे, जहाँ पर कि हमारा स्टेफन भी होता है। स्टेफन को जैसे ही एना देखती है तो उसके पास आ जाती है और देखती है कि स्टेफन तो वहाँ पर बैठ रखा है सभी सीईओ के साथ। अगर वो ड्राइवर है तो आखिरकार वो सीईओ के साथ क्यों बैठेगा? तो वो वहाँ पर जाकर यही सवाल पूछती है। तभी स्टेफन खड़ा होता है और कहने लग जाता है कि अरे मैं थोड़ी ना यहाँ पे मीटिंग करने के लिए आया हूँ, दरअसल बॉस इतने अच्छे हैं कि खुद खड़े हो गए और मुझे थोड़ा आराम करने के लिए बोला। इस तरीके से वो खड़ा होता है और उसके बाद अपना जो ड्राइवर था उसे प्रेसिडेंट बताकर उसे सीट पर बैठने के लिए बोलता है। वहाँ पर सभी लोग स्टेफन को बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट कर रहे थे, लेकिन वो उन सभी को आंखें दिखाकर कहता है कि मुझे नॉर्मल ट्रीट करो। स्टेफन की वजह से सभी एना के साथ भी बहुत अच्छे तरीके से बिहेव कर रहे होते हैं, लेकिन एना को तो इस बात का पता नहीं था। उसे तो ऐसा लग रहा होता है कि बॉस ही सच में इतने ज़्यादा अच्छे हैं कि वो उसके साथ इतने हम्बली बिहेव कर रहे हैं। तभी वहाँ पर एक आदमी स्टेफन के फ्रेंड से पूछ रहा होता है कि अरे ये तो प्रेसिडेंट है ना, तो आखिरकार इस तरीके से बिहेव क्यों करते हैं? तो तभी उसका फ्रेंड बोलता है कि अरे प्यार में तो कोई भी इंसान कुछ भी कर सकता है। कुछ ही देर बाद स्टेफन का जो ड्राइवर होता है वो उसके लिए कार का दरवाज़ा ओपन करता है और जैसे स्टेफन उस पर बैठने वाला होता है तभी वहाँ पर एना की एंट्री हो जाती है और एना उससे कहने लग जाती है कि बड़ी बदतमीज़ किस्म के इंसान हो, एक तो तुम्हारे बॉस इतने दिलदार हैं, इतने अच्छे हैं, फिर भी उनको कार में ना बैठकर तुम खुद जाके कार में बैठ रहे हो। अब ड्राइवर खुद ही शौक हो जाता है और कहने लग जाता है कि मैं क्या करूं। तो तभी वो उसे बोलता है कि एक काम करते हैं कि हम आपको आगे तक ड्रॉप कर देते हैं, जहाँ पर कि स्टेफन जो होता है कार में बैठ जाता है, वो भी ड्राइवर की सीट पर। बट अफसोस उसे तो ड्राइविंग आती नहीं थी, लेकिन जैसे तैसे करके वो कार को चला ही लेता है। तभी एना जैसे ही अपने काम पर जाती है तो वहाँ पर एक लड़की आती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि मैंने अभी अभी आपको एक लग्जीरियस कार से आते हुए देखा, आखिरकार वो कौन थी? तो एना उसे बताती है कि वो उसके हस्बैंड थी। ऐसा ही कहकर वो अपने काम पे दोबारा से वापस से चली जाती है, जहाँ पर कि वो वाइन सर्व कर रही होती है। इतने में ही हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारे इस ड्रामे की विलन भी होती है जिसका नाम चैन होता है और वो बहुत ज़्यादा पसंद करती थी स्टेफन को, इसलिए तो वो उसे पाने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार थी। लेकिन अफसोस स्टेफन तो उसे पसंद करता ही नहीं था। जैसे ही उसे पता लगता है कि स्टेफन की शादी किसी और से नहीं बल्कि मिस लड़की से हुई है, तो वो डिसाइड करती है कि सभी के सामने उसकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती करेगी और सबके सामने खड़े होकर कहने लग जाती है कि ये लड़की हमें फेक अल्कोहल बेच रही है and I don't want to leave here, मुझे यहाँ से जाना है। सच में कितने बेकार लोग हैं यहाँ के। एना उनसे बोलती है कि कैसी बातें कर रही हैं आप, ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है। तभी हम देखते हैं कि वहाँ पर एना की स्टेप मदर भी होती है और वो भी एना को बहुत ज़्यादा डिफेम करने लग जाती है और कहने लग जाती है कि ये लड़की तो है ही ऐसी, इसे ना हमेशा से दूसरों की खुशियाँ उजाड़ने की आदत है। सभी लोग वहाँ पर एना के खिलाफ हो जाते हैं और वहाँ पर उस होटल की मैनेजर को बुलाकर उससे शिकायत करते हैं। लेकिन तभी वही लड़की वहाँ पर आ जाती है और कहने लग जाती है कि ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है, आप जानते भी हैं कि ये कौन है, ये इस शहर की नंबर वन बिजनेसमैन की वाइफ है और आप इसे किस तरीके से ट्रीट कर रहे हैं। कुछ ही देर बाद जो जो होता है उसे पता चलता है कि उसकी मॉम जो है वो प्रॉब्लम में है और जैसे ही उसे ये बात पता चलती है तो अपने डैड को जाकर बताता है, जहाँ पर वो डिसाइड करते हैं कि अब ये टाइम है जब उनको अपनी मॉम को बचाना पड़ेगा और सभी के सामने उनकी इज्जत दोबारा से बनाना पड़ेगी। इसलिए एकदम अच्छे अच्छे से कपड़े पहन देते हैं और पूरे घर को सजाने लग जाते हैं, क्योंकि वो ये बात अच्छे से जानते थे कि चैन और उसके साथी उसका घर देखने के लिए पक्का आएंगे। तो तभी वो उसे कहने लग जाते हैं कि अच्छा अगर ये उनकी वाइफ है ही तो हमें अपने घर पर लेकर जाए ना, हमें पता चल जाएगा। एना उसे अपने घर पर नहीं लेकर जाना चाहती थी क्योंकि वो तो जानती थी कि उसका जो हस्बैंड है वो सिर्फ एक ड्राइवर है, तो इसीलिए वो जानबूझ के कहने लग जाती है कि मेरे घर का दरवाज़ा खुल नहीं रहा है, लगता है कि टूट गया है। तो वहाँ पे उसकी बात सुनकर एक लड़का कहने लग जाता है कि मुझे तो पहले से ही पता था कि ये लड़की एक नंबर की झूठी है, झूठ बोलना और कहानी बनाना इसकी आदतें हैं, इसलिए ये सारी चीज़ें करती है। तभी वहाँ पर हम देखते हैं कि एंट्री होती है स्टेफन की और साथ-साथ उसके प्यारे प्यारे बच्चों की भी। वो वहाँ पर आकर दरवाज़ा खोलते हैं और जैसे ही वो अंदर आते हैं तो देखने लग जाते हैं पूरे घर को, बट तभी कहने लग जाते हैं कि पक्का ये सारी चीज़ें फेक हैं। और कुछ ही देर बाद जैसे ही वो उनका अल्कोहल कनेक्शन देखते हैं तो देखते हैं कि वहाँ पर तो बहुत ही महंगी महंगी चीज़ें हैं, जिसे देखकर वो ये बात तो समझ जाते हैं कि ये पक्का ही किसी अमीर इंसान की वाइफ है, इसलिए बेहतर यही होगा कि उस पर बिना उंगली उठाए यहाँ से चले जाएं। और कुछ ही देर बाद वो वहाँ से चले जाते हैं। चैन को इन सारी चीज़ों को देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, लेकिन उनके जाते ही एना अपने बच्चों के साथ और साथ साथ अपने हस्बैंड के साथ बैठती है और उन्हें देखकर बोलने लग जाती है कि thank you so much, आज तो तुम सभी ने मेरी जॉब भी बचा ली थी, अगर मैं गलत साबित होती ना तो वो सभी के सभी मुझे जॉब से निकाल देते, फिर ना जाने मैं क्या करती। And by the way Stephen, तुम्हें देखकर मुझे लगा नहीं था कि तुम इतनी अच्छे तरीके से बॉस की एक्टिंग करोगे। चलो खैर कोई नहीं, अब हमारी प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गई। जहाँ एना ये सारी बातें बोल रही होती है उधर ही हम देखते हैं कि जो चैन होती है वो स्टेफन की मॉम के पास रोते हुए चली जाती है और कहने लग जाती है कि आप चाहती थी ना कि मैं स्टेफन से शादी करूं, लेकिन स्टेफन मुझसे शादी नहीं करना चाहता है, वो तो ना जाने किस लड़की को अपने घर पर लेकर आ गया है, साथ साथ उसके दो बच्चे भी है, ना जाने कैसी होगी। मेरे को तो लग रहा है कि वो स्टेफन की प्रॉपर्टी की वजह से उस-, उसके साथ है और देखना बहुत ही जल्दी वो उसे धोखा भी दे देगी। स्टेफन की मॉम को ये सारी बातें सुनकर एना पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और इसलिए वो नेक्स्ट डे उसके घर पर पहुंच जाती है। स्टेफन को जैसे ये बात पता चलती है ना तो दौड़ा भागा अपने घर पर जाता है और उसके बाद जो स्टेफन की मॉम होती है वो एना से कहने लग जाती है कि तुम्हें जितने पैसे चाहिए मैं उतने पैसे दूंगी, लेकिन मेरे बेटे की लाइफ से तुम दूर चली जाओ।
अब एना को तो ऐसा लग रहा था कि उसकी मॉम जो है ना वो एक्टिंग कर रही है, क्योंकि उनका बेटा तो एक साधारण ड्राइवर था, वो उसे आखिरकार इतने पैसे कहाँ से दे सकती थी। और वो उन्हें देखकर हंसने लग जाती है। अब यहाँ स्टेफन की मॉम एकदम परेशान, क्योंकि वो तो इतने सीरियस बातें कर रही थी और एना उस पर हंस रही थी। तभी वहाँ पर जो और बेली आ जाते हैं और वो ग्रैंडमा के पास जाकर ज़ोर से रोने लग जाते हैं और कहते हैं कि हमें हमारे डैड से दूर मत कीजिए प्लीज़, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं। थोड़ी देर बाद एना स्टेफन के पास जाती है और कहने लग जाती है कि तुम्हारी मैम तो सच, तुम्हारी मॉम सच में बहुत अच्छी एक्टिंग करती है। उसकी बातों को सुनकर स्टेफन को हंसी आने लग जाती है। थोड़ी देर बाद उसकी मॉम उसके पास आती है और कहने लग जाती है कि क्या है ये, मुझे बिना बताए शादी कर ली और साथ साथ दो बच्चे भी, वो भी इतने बड़े, दिमाग खराब हो गया क्या, ये क्या सच में तुम्हारे बच्चे हैं? तो स्टेफन उनसे बोलता है कि हाँ मॉम, ये मेरे ही बच्चे हैं, बस आप प्लीज़ उसे ये मत बताना कि मैं प्रेसिडेंट हूँ, उसे ये बताना कि मैं बस प्रेसिडेंट का ड्राइवर हूँ। तो तभी उसकी मॉम उसके मुंह पे एक थप्पड़ मारती है और कहने लग जाती है कि क्या पागल इंसान हो तुम, बता नहीं सकते उसे सच्चाई, झूठ की बुनियाद पर कोई रिश्ता नहीं टिकता है और तुम्हें ये सब नहीं बोलना चाहिए था। बाय the way, मेरे तो ग्रैंडसन और ग्रैंड डॉटर तो बहुत अच्छे हैं, अब मैं उनके साथ जाकर खूब खेलूंगी और तुम यहाँ पर मत रहना, मैं तुम्हारे लिए इससे भी बड़ा बंगला खरीदूंगी और उसके बाद तुम सब वहीं सेटल हो जाना। तभी स्टेफन अपनी मॉम से बोलता है कि अरे मॉम अभी थम जाइए, पहले उसे सारी सच्चाई तो बता दीजिए, उसके बाद ये सारी प्लानिंग करना। तो स्टेफन की मॉम उसे बोलती है कि ठीक है जैसे तुम समझो, लेकिन मुझे तो उन दोनों के साथ खेलना है। ऐसा ही कहकर वो वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर बाद वो जो और बेली के साथ बैठी हुई होती है, जहाँ पर उन दोनों को देखकर कहने लग जाती है कि मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे कि स्टेफन का बचपना वापस आ गया होगा, वो भी सेम टू सेम ऐसे ही था जैसे कि ये दोनों के दोनों हैं। तो नेक्स्ट डे जैसे ही एना अपनी जॉब पर जाती है तभी एक लड़की उसके पास आती है और कहने लग जाती है कि आप तो बॉस के ड्राइवर की वाइफ है ना, आपको पता है कि बॉस की रियल वाइफ आने वाली है आज, जिनसे वो फ्यूचर में बहुत ही जल्द शादी करने वाले हैं। हमने तो उनके बारे में सुना है कि बहुत ज़्यादा रूड है वो। कुछ ही देर बाद एना जैसे ही उनसे मिलने के लिए जाती है तो उसे पता लगता है कि ये लड़की तो कोई और नहीं है बल्कि मैं चैन है। चैन तो पूरे प्लान के साथ वहाँ पर आई हुई थी और वो जानती थी कि किस तरीके से उसे एना को परेशान करना है, इसलिए वो बहुत ही बदतमीजी से पहले तो उससे बात करती है और उसके बाद जानबूझकर उसे दोबारा तिबारा ड्रिंक मंगवाती है पीने के लिए और उसके बाद उस ड्रिंक को पीती भी नहीं है, ताकि ये तो सिर्फ वो इसलिए कर रही थी ताकि वो उसे परेशान कर सके। तभी किसी इंपॉर्टेंट काम की वजह से एना को वहाँ से जाना पड़ता है और इस वजह से चैन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो डिसाइड करती है कि इतने ईजिली तो वो उसे जीतने देगी नहीं, इसलिए उसे कुछ तो तिकड़म भिड़ानी पड़ेगी, जिसकी वजह से वो क्या करती है कि फटाफट से होटल के मैनेजर को कॉल करती है और कहती है कि नेक्स्ट प्रोजेक्ट सभी के सामने एना बताएगी। तो इसी तरीके से जो एना होती है उसे रात के टाइम पर कॉल आता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा घबरा जाती है क्योंकि उसने आज से पहले कभी भी ऐसा कुछ काम नहीं किया था। लेकिन जैसे ही नेक्स्ट डे उसे वहाँ पर बुलाते हैं तो वो काफ़ी अच्छे तरीके से उस प्रोजेक्ट को एक्सप्लेन करती है और अब इन सारी चीज़ों को देखकर चैन को उसे देखकर और भी ज़्यादा जेलसी फील होती है और वो सोचने लग जाती है कि इतनी जल्दी आखिरकार ये सारी चीज़ें कैसे इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकती है। दरअसल बात तो ये थी कि जो हमारी एना थी वो बहुत ज़्यादा परेशान होती है और रात को उठते ही सारा काम करने लग जाती है। तभी उसके सामने हमारा स्टेफन आता है और वो भी उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, जिसकी वजह से एना जो थी वो काफ़ी अच्छे तरीके से सभी के सामने इन सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करती है। एना को स्टेफन का कॉल आता है और वो उसे वहाँ पर लेने के लिए आया हुआ होता है और जैसे ही वो वहाँ से जाने वाली होती है तभी चैन उसके पास आ जाती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि सोचा नहीं था कि इतने अच्छे इतने कम टाइम में एक्सप्लेन कर पाओगी वो भी इतने अच्छे से। तभी एना उससे बोलती है कि ये सब कुछ मेरे हस्बैंड की वजह से पॉसिबल हो पाया है। ऐसा ही कहकर वो फटाफट से भाग कर फटाफट से स्टेफन के पास चली जाती है और चैन को इन सारी चीज़ों को देखकर और भी ज़्यादा गुस्सा आता है क्योंकि वो बार बार हार रही थी और उसे हारने की आदत बिल्कुल भी नहीं थी। नेक्स्ट डे हमारी जो एना होती है वो अपना काम कर रही होती है तो सोचती है कि उसे अब स्टेफन से मिलने के लिए जाना चाहिए ताकि वो उससे कुछ बात कर सके। जैसे ही वो वहाँ पर जाती है तो वहाँ पर मैनेजर बताता है कि वो तो अंदर मीटिंग कंडक्ट कर रहे हैं। तो एना स्टेफन से मिलने के लिए वहीं चली जाती है और जैसे ही जाती है तो देखती है कि प्रेसिडेंट की सीट पर तो स्टेफन बैठा हुआ है। अब इन सारी चीज़ों को देखकर वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज तो होती है, लेकिन उसके बाद उसके पास जाकर उससे कहने लग जाती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो तभी स्टेफन दोबारा से अपनी एक्टिंग करने लग जाता है और कहता है कि बॉस को बैठे-बैठे थोड़ा सा प्रॉब्लम होने लग गई थी इसलिए वो खड़े हो गए। ऐसा ही कहकर उन्हें सीट पर बैठने के लिए बोलते हैं, जहाँ पर कि वो भी काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी एक्टिंग करता है। कुछ ही देर बाद एना उसके पास आती है और उससे कहने लग जाती है कि ये बहुत ज़्यादा भोले, हालांकि थोड़े से पागल है और इन पे अकल नहीं है, लेकिन प्लीज़ आप फिर भी इन्हें सज़ा मत दीजिएगा और इनके साथ अच्छे तरीके से बिहेव करिएगा। तो वो उससे बोलता है कि ज़रूर। कुछ ही देर बाद हमारी जो एना होती है वो बॉस को फाइल देती है और उसके बाद वहाँ से चली जाती है। कुछ ही देर बाद अपनी कुर्सी में बैठकर स्टेफन दोबारा से सोचने लग जाता है कि ना जाने अब कितने टाइम तक मुझे इसी एक्टिंग को इस तरीके से कंटिन्यू रखना पड़ेगा, लेकिन ज़्यादा टाइम तक नहीं क्योंकि बहुत ही जल्द अब मैं उसे बता दूंगा। इसी तरीके से नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि एना के वहाँ एक इवेंट होता है जहाँ पर कि जो इंसान उस इवेंट को होस्ट करने वाला था वो ही गायब हो जाता है और इस सब की वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं क्योंकि सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अब एना के कंधों पर आ जाती है। उसे कुछ भी समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे, लेकिन उसके पास कोई चारा भी तो नहीं था, इसलिए अब उसे ही उस शो को होस्ट करना पड़ रहा था। बट एना को तो बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस नहीं था, लेकिन कहते हैं ना कि डर से हम जितना डरते हैं वो हमें और डराता है, इसलिए उसने अपने डर को ओवरकम करने का सोचा और सभी के सामने जाकर वो उसे काफ़ी अच्छे तरीके से होस्ट करती है और एक बार दोबारा से चैन के मुंह पर बिन बोले ही तमाचा मार देती है। कुछ ही टाइम बाद जैसे ही वो घर पर जाते हैं तभी एना उनको सारी बातें बताती है और उसे ये भी बताती है कि तुम्हारे जो बॉस है ना उनकी फ्यूचर वाइफ सच में बहुत ही बेकार औरत है, जब देखो तब मुझे फंसाने की कोशिश करती रहती है, ना जाने मैंने उसका क्या बिगाड़ा है।
अब इन सारी बातों को सुनकर स्टेफन सोचने लग जाता है कि फ्यूचर वाइफ कौन है वो, चलो तुम टेंशन मत लो, मैं देखता हूँ कि आखिरकार कौन ये लड़की है, इसे अच्छे तरीके से सबक सिखाऊंगा। इसी तरीके से हम देखते हैं कि नेक्स्ट डे जब चैन अपने रास्ते पर जा रही होती है ना, तभी उसके सामने दो लड़के आ जाते हैं और कहने लग जाते हैं कि हमने सुना है कि आप स्टेफन की होने वाली वाइफ है। उनकी बातों को सुनकर चैन उससे कहने लग जाती है कि तुम लोग कौन हो और आखिरकार यहाँ पे इस तरीके से मेरा रास्ता क्यों रोक रहे हो। हाँ मैं हूँ स्टेफन की होने वाली वाइफ, अब तुम क्या करोगे बताओ मुझे। तभी वहाँ पर स्टेफन आता है और उसके बाद चैन से कहने लग जाता है कि तुम मेरी होने वाली वाइफ हो, तुम्हारा दिमाग कुछ ख़राब हो गया है क्या? मैं जानता हूँ कि तुम एना को परेशान करने की कोशिश कर रही हो, लेकिन मेरी इस बात को ध्यान से सुनो, अगर तुमने ऐसा कुछ भी किया ना तो मैं तुम्हें बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। और हाँ, अपने काम से मतलब रखो, आज के बाद मेरी लाइफ में या फिर मेरी वाइफ की लाइफ में तुम्हें इंटरफेयर करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो चैन उससे बोलती है कि मुझे माफ़ कर दो प्लीज़, लेकिन स्टेफन उसकी एक बात भी नहीं सुनता है और उसके बाद उसे इग्नोर मारकर वहाँ से चला जाता है। जिसके बाद हमारी जो चैन होती है उसे और भी ज़्यादा गुस्सा आता है। अब एना किसी भी हालत में स्टेफन से बदला लेना चाहती थी, इसलिए वो एक लड़की को कॉल करती है जहाँ पर कि वो उसे आगे की प्लानिंग बताती है। और होता क्या है कि जब स्टेफन जो होता है वो हमारी एना के साथ होता है, तभी वहाँ पर एक लड़की आती है और एक छोटी सी बच्ची होती है जो वो स्टेफन पर जाके गले लग जाती है और कहती है कि डैड आप हमारे साथ घर चलिए। तो उसके बाद वहाँ पर एक लड़की आती है जो स्टेफन से कहती है कि तुम मुझे भूल गए हो, मैं वही लड़की हूँ जिसके साथ तुमने छः साल पहले नाइट स्पेंड किया था और ये हमारी बेटी है। तो इन सारी बातों को सुनकर हमारी जो एना है उसे बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और वो घर पे आकर अपने बच्चों से चिपक कर उसके बच्चे बोलने लग जाते हैं कि डैड कहाँ है। तो तभी वो उनसे बोलती है कि शायद डैड अब नहीं आएंगे क्योंकि उन्हें उनकी बायोलॉजिकल डॉटर मिल चुकी है। रात को ही एना को कॉल आता है जहाँ पर उसे स्कूल वाले कल स्कूल में बुलाते हैं और एना डिसाइड करती है कि एना वहाँ पर जाएगी, लेकिन अफसोस उसके साथ इस बार स्टेफन नहीं आएगा क्योंकि स्टेफन तो शायद किसी और के साथ वहाँ पर जाए। और होता भी ऐसा है, एना जो होती है वो अपने दोनों बच्चों को लेकर वहाँ पर जाती है तो दूसरी तरफ देखती है कि स्टेफन वहाँ पर उसी लड़की के साथ है और उस छोटी बच्ची के साथ। वो जैसे ही उन दोनों को देखती है ना तो उसे बहुत ज़्यादा बुरा लगता है और स्टेफन को देखकर वो अपनी आंखें ही पलटा देती है और अपने बच्चों को कहती है कि तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारी मॉम तुम्हारे साथ है ना, तुम्हारी मॉम ही तुम्हारा डैड भी है। भले ही एना अपने आप को बहुत ही स्ट्रांग दिखाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन दरअसल वो बहुत ही ज़्यादा वीक हो चुकी थी क्योंकि उसकी लाइफ में आता है। एना जैसे ही वहाँ पर आती है तो फटाफट से उन तीनों को हॉस्पिटल में लेकर जाती है और वहाँ पर स्टेफन का दोस्त आता है तो उसे बताता है कि स्टेफन को पीनट से एलर्जी है, लेकिन स्ट्रेंज बात तो ये है कि इन दोनों बच्चों को भी पीनट से एलर्जी है, कहीं ये सच में इसके बच्चे तो नहीं है। तो तभी एना उससे कहने लग जाती है कि पता नहीं। तो वो उससे कहने लग जाता है कि तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही जल्दी वो ठीक हो जाएगा।
कुछ ही देर बाद हम देखते हैं कि वो ठीक हो जाता है और जब वो अपने ड्राइवर के साथ जा रहा होता है तो स्टेफन सोचने लग जाता है कि कहीं सच में वो दोनों के दोनों उसके बायोलॉजिकल सन या डॉटर तो नहीं है, क्योंकि जो फीलिंग उसे एना से आती है इन छः सालों में उसे किसी भी लड़की से फीलिंग नहीं आई है। इनफैक्ट उसका तो दिल भी कभी किसी से बात करने का नहीं करता था और वो सोचने लग जाता है कि आखिरकार उसे क्या करना चाहिए। तभी उसका दोस्त उसे बोलता है कि सबसे बेस्ट आइडिया तो यही है कि अगर तुम्हें पता लगाना है कि वो बच्चे किसकी है तो तुम्हें उसका डीएनए टेस्ट करवाना चाहिए, जिससे तुम्हें सब कुछ आसानी से पता चल जाएगा। तो इसीलिए वो सोचता है कि बहुत जल्दी उसे ये स्टेप उठाना पड़ेगा, कहीं इससे पहले कि उसके और एना के रिश्ते में कोई भी रुकावट आए। कुछ ही देर बाद वो जैसे ही घर पर जाता है तो एना को देखता है और उसके बाद से कहने लग जाता है कि आज तो तुम बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही हो। तो एना उससे बोलती है कि मुझ पर लाइन कम मारो, ठीक है ना। ऐसा ही कहकर वो शर्मा कर वहाँ से चली जाती है। स्टेफन उसे देखकर हंसने लग जाता है। कुछ ही देर बाद हम एना को देखते हैं जो अपने आप को शीशे पे देख रही होती है। तभी उसके सामने अचानक से स्टेफन आता है और उसके बाद उसको किस करने लग जाता है। तो एना उसे अपने आप से दूर करती है और कहने लग जाती है कि क्या कर रहे हो तुम। तो स्टेफन उससे बोलता है कि अब तो हम दोनों के दोनों हस्बैंड वाइफ है और रोमांस करना ये तो हम कर ही सकते हैं। तो एना उससे बोलती है कि फिर भी, लेकिन स्टेफन उसकी बात नहीं सुनता है और इसी तरीके से ये दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ पूरे नाइट स्पेंड करते हैं। तो दूसरी तरफ हम स्टेफन को देखते हैं जिसे बार बार वो लड़की कॉल कर रही होती है और उसे मिलने के लिए बुला रही होती है, लेकिन स्टेफन को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था और वो एना को छोड़कर नहीं जाना चाहता था, लेकिन उसकी मजबूरी भी बन गई थी ना वहाँ जाना। कुछ ही देर बाद वो एना और अपने बच्चों के साथ बैठकर खाना खा रहा होता है। तभी उसे उसी लड़की का कॉल आता है तो वो उसका कॉल उठा देता है। तभी हमारी जो एना होती है वो उसे कहने लग जाती है कि तुम्हें वहाँ पर जाना चाहिए, उस छोटी बच्चे की तबीयत ख़राब है, जो कुछ भी हुआ उसमें उस छोटे बच्चे का कसूर नहीं है, इसीलिए तुम्हें वहाँ पर जाकर एक बार उसकी तबीयत को देखना चाहिए। तो उसकी बातों को मानकर जो स्टेफन होता है नेक्स्ट डे वहाँ पर जाने के लिए तैयार हो जाता है और जैसे ही वहाँ पर जाता है तभी जो वो लड़की होती है वो ड्रामे करने लग जाती है उसके सामने और कहने लग जाती है कि हम चाहते हैं कि हम भी तुम्हारे साथ रहे, तुम्हारी वजह से मैं प्रेग्नेंट हो गई थी, तो अब तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ती है कि इसे तुम संभालो। जैसे औरों की फैमिली हंसी खुशी रहती है, मैं चाहती हूँ कि मैं भी अपने हस्बैंड के साथ सेम वैसे ही रहूँ, लेकिन तुम हम दोनों को अपनाना ही नहीं चाहते हो। आखिरकार है क्या उस एना में जो तुम हमें नहीं अपने साथ नहीं रखना चाहते हो। तो स्टेफन उससे बोलता है कि छः साल पहले जो कुछ भी हुआ था मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन जब तक मुझे ये नहीं पता चलेगा कि ये सच में मेरी बायोलॉजिकल डॉटर है तब तक मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता हूँ, और I hope कि तुम भी इस बात को समझोगी। और ये छोटी बच्ची का इसमें कोई भी कसूर नहीं है, तो इसीलिए मैं इसकी जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार हूँ। ऐसा ही कहकर स्टेफन तो वहाँ पर चला जाता है, लेकिन वो लड़की चैन को कॉल करती है और उसे सारी बातें बताती है। तो चैन उससे बोलती है कि तुम टेंशन मत लो, मेरे पास एक और प्लान रेडी है। कुछ ही देर बाद हम स्टेफन को देखते हैं जो अपने दोस्त के साथ बैठा हुआ होता है और उसे बता रहा होता है कि आज वो एना को सारी सच्चाई बता देगा कि वो ही इस कंपनी का प्रेसिडेंट है, ना कि प्रेसिडेंट का ड्राइवर। तो इसी तरीके से उसका दोस्त से बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि उसे ये सच्चाई पता चलेगी तो वो तुम पर गुस्सा नहीं करेगी?
तो अभी वो स्टेफन उससे बोलता है कि गुस्सा तो करेगी, लेकिन ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है कि उसे सच्चाई पता चले और अगर वो गुस्सा करेगी तो मैं उसे संभाल भी लूँगा। तो उधर ही हम देखते हैं कि जो एना होती है वो तैयार होकर स्टेफन से मिलने के लिए जा ही रही होती है, तभी वो लड़की उसके सामने आ जाती है और उसे एक फ़ाइल देती है जहाँ पर उसे पता चलता है कि स्टेफन प्रेसिडेंट है, ना कि कोई ड्राइवर। सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर हम देखते हैं जो स्टेफन होता है वो काफ़ी देर से एना का वेट कर रहा होता है और बस ट्राई कर रहा होता है कि किस तरीके से उसे प्रपोज करेगा। जैसे ही वो उसके सामने आती है और वो उसे अपने दिल की बातें बताने ही वाला होता है, तभी जो एना होती है वो उसे कहने लग जाती है कि I am sorry, मुझे तुम पे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और हाँ मुझे तुमसे डिवोर्स चाहिए। उसकी इन बातों को सुनकर स्टेफन के पैरों तले तो ज़मीन ही खिसक जाती है। उसे समझ में नहीं आता है कि एना आखिरकार अचानक से ऐसा क्यों बोल रही है। कुछ टाइम पहले तो सब कुछ ठीक था, अचानक से एना का बिहेवियर इस तरीके से चेंज कैसे हो गया? तभी हमें उसे टाइम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो लड़की एना को स्टेफन के खिलाफ भड़काने लग जाती है और कहती है कि वो कितना ज़्यादा अमीर है, वो चाहता तो तुम्हें सच्चाई बता सकता था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया क्योंकि वो तुम्हारी फीलिंग के साथ खेलना चाहता है। इनफैक्ट ये मेरी बेटी है, वो मेरी भी फीलिंग के साथ खेल रहा है, वो मुझे भी अपना नहीं रहा है, वो बहुत ही अमीर इंसान है और तुम्हारे जैसी कितनी लड़कियों को खरीद सकता है। बस वो तुम्हारी फीलिंग का यूज़ कर कर तुम्हें भी छोड़ देगा, जैसे कि उसने मेरे साथ किया। ऐसा ही इस सारी बातों को सुनकर एना को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। उधर ही स्टेफन जो था उसका तो मूड ही पूरा ख़राब हो गया था। उसे समझ भी नहीं आ रहा था कि आखिरकार एना को ऐसा क्या हो गया है जो वो उसके साथ इस तरीके से बिहेव कर रही है। तभी उसे उसी लड़की का कॉल आता है, वो दोबारा से उसे अपने साथ रिलेशनशिप में आने के लिए बोलती है, लेकिन स्टेफन उसे डांट देता है और कुछ ही देर बाद होटल में ही बैठकर ड्रिंक करने लग जाता है। तभी स्टेफन को उसके दोस्त का कॉल आता है जहाँ पर उसे पता चलता है कि वो लड़की बिल्कुल झूठ कह रही है और जो उस लड़की की बेटी है वो भी उसकी बेटी नहीं है, बल्कि मैं वो सिर्फ उसे फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। अब इन सारी बातों को सुनकर स्टेफन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है और वो डिसाइड करता है कि वो उस लड़की को साथ-साथ उस चैन को बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा। तो दूसरी तरफ हमारी जो एना थी वो पूरे तरीके से टूट चुकी थी। उसके बच्चे उसके डैड के बारे में पूछ रहे होते हैं, लेकिन एना उनसे बोलती है कि अब मेरा उनसे कोई रिश्ता नहीं है, मैं बहुत ही जल्दी उनसे डिवोर्स लेने वाली हूँ, तो इसलिए बेहतर यही होगा कि तुम दोनों भी मुझसे उनके बारे में ना पूछो। अब वो तुम्हारे डैड नहीं है, तुम्हारी सिर्फ मॉम है और वो भी मैं। उन बच्चों ने पहली बार अपनी मॉम को इतने गुस्से में देखा था, इसीलिए वो डिसाइड करते हैं कि अब वो अपनी मॉम के सामने उनका जिक्र भी नहीं करेंगे और कुछ भी नहीं बोलेंगे। तो दूसरी तरफ जब से स्टेफन से एना दूर गई थी तब से तो स्टेफन को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था, ना ही उसका काम पर मन कर रहा था और ना ही कुछ और करने का। वो सब पर बस गुस्सा ही करता रहता था। वो डिसाइड करता है कि वो एना के घर पर जाएगा और उसके बाद उससे बातचीत करेगा। एना के घर पे जैसे ही वो जाता है तो एना उससे बोलती है कि मैंने तुम्हें कहा था कि जिस दिन मैं तुमसे डिवोर्स लूंगी तुम सिर्फ उसी दिन मुझसे मिलना, तो आज यहाँ पर क्यों आ गए हो? तुम सच में बहुत ही गिरे हुए इंसान हो।
तो तभी वो स्टेफन उससे बोलता है कि एना तुम मेरी बातों पर भरोसा करो, वो लड़की झूठ बोल रही थी, उसकी बेटी मेरी बेटी नहीं है, वो बस मुझे फंसाने की कोशिश कर रही थी। और रही बात, मैंने तुमसे झूठ इसलिए बोला था क्योंकि मैं चाहता था कि तुम मुझे ऐसा पर्सन पसंद करो, ना कि मेरे पैसे से प्यार करो। एना उससे बोलती है कि ठीक है, लेकिन मुझे तुमसे बात नहीं करनी है। कुछ देर बाद एना जैसे ही अपने बच्चों को लेने के लिए जाती है तभी उसे पता चलता है कि उसके दोनों बच्चों को तो उसके डैड ऑलरेडी वहां से लेकर जा चुके हैं। तो एना स्टेफन को कॉल करती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि बहुत ही गिरे हुए इंसान हो तुम। स्टेफन उसे बोलता है कि तुम्हारे अपने बच्चे चाहिए तो यहाँ पर आ जाओ, मैं तभी जाकर तुम्हें तुम्हारे बच्चों को दूंगा। उधर ही हम देखते हैं कि पूरे फैमिली वाले यानी कि सना, सना की मॉम और दोनों बच्चे और साथ साथ स्टेफन भी बेसब्री से वेट कर रहे होते हैं एना का। एना जैसे ही घर पर आती है तो एकदम स्टेफन भी गुस्सा करके अंदर चली जाती है। तो उधर ही ग्रैंडमा दोनों बच्चों को समझा रही होती है कि किस तरीके से उन दोनों को अपनी मॉम को कन्विंस करना है कि वो दोबारा से स्टेफन के साथ रिलेशनशिप में आ जाए। इस तरीके से जैसे ही उन्हें पता चलता है कि एना फाइनली आने वाली है तो वो सभी बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं। एना जैसे ही वहाँ पर आती है तो सबसे पहले स्टेफन की मॉम के पास जाती है और उन्हें thank you बोलती है उनके बच्चों का ध्यान रखने के लिए, और सना से भी बोलती है कि आप दोनों से मिलकर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, ऐसा लगा जैसे कि आप सभी मेरे अपने हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अब मुझे आप दोनों से दूर चले जाना चाहिए क्योंकि मैं आपको डिज़र्व नहीं करती हूँ। लेकिन जैसे तैसे करके वो एना को वहीं पर ही रहने के लिए बोलते हैं और एना उनकी बात को टाल भी नहीं पाती है। दोनों बच्चों को लेकर कुछ ही देर बाद वो सुलाने के लिए लेकर जाती है, जहाँ पर वो दोनों के दोनों बस बार बार ये बोल रहे थे कि डैड कब आएंगी, मुझे डैड की बहुत ज़्यादा याद आ रही है। लेकिन स्टेफन की मॉम ने और उसकी बहन ने तो कब का स्टेफन को घर से बाहर भगा दिया था और वो उसे घर पर आने नहीं दे रहे थे, इसलिए तो एना उनके घर पर रुकने के लिए तैयार भी हो गई थी। कुछ ही देर बाद जैसे ही बच्चे सोने वाले होते हैं तभी वो एना से कहने लग जाते हैं कि हमें डैड की बहुत ज़्यादा याद आ रही है, वो उस टाइम पर हमें स्टोरी सुनाते थे, आप भी सुनाइए। तो कुछ ही देर बाद एना उन्हें स्टोरी सुनाने लग जाती है, बट फिर भी वो बार बार उसी को याद कर रहे होते हैं। एना को ऐसा लग रहा है कि वो अपने बच्चों के साथ गलत कर रही है, इसलिए वो जाती है नेक्स्ट डे स्टेफन से मिलने के लिए। तो उसके बाद वो स्टेफन से बात करती है इस बारे में, जहाँ पर स्टेफन उसे अपने साथ लेकर आता है उसी होटल में जहाँ पर एना काम करती थी। मतलब जहाँ पर कोई उसे कुछ टाइम पहले बिल्कुल भी रिस्पेक्ट नहीं दे रहा था, आज वहाँ पर हर एक आदमी उसे सलाम कर रहा था और उसे इतनी ज़्यादा रिस्पेक्ट कर रहा था। तो एना काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाती है क्योंकि उसे इतने अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट जो मिल रहा था। कुछ ही देर बाद वो चली जाती है वहीं पर ही जहाँ पर कि स्टेफन होता है और स्टेफन को बताती है कि उसने उसे माफ़ कर दिया है। तो स्टेफन उसे गोद में उठाकर घुमाने लग जाता है। तो तभी एना उसे रोकती है और कहती है पागल हो गए हो क्या, देखो यहाँ पे कितने सारे लोग हैं। तो उधर ये जो चैन थी अभी भी बस यही चीज़ ट्राई कर रही थी कि किसी भी तरीके से उन दोनों का रिलेशनशिप वो डिस्ट्रॉय कर दी, इसलिए वो स्टेफन के पास जाती है और उसके बाद उसे भड़काने की बहुत ज़्यादा कोशिश भी करती है, लेकिन स्टेफन उसकी एक भी बात पर भरोसा नहीं करता है। कुछ ही देर बाद जैसे ही एना वहाँ पर आती है तो उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि तुम मेरे लिए बहुत ही अच्छे लड़के हो, लेकिन मैं तुम्हें डिज़र्व नहीं करती हूँ। छः साल पहले जो मुझसे गलती हो गई थी, मैं नहीं चाहती हूँ कि उसकी वजह से कोई भी तुम्हारे लिए कुछ बोले। तो तभी उसके बाद जो स्टेफन होता है वो थोड़ी देर के लिए शांत रहता है और कहता है कि तुम जानती हो कि छः साल पहले तुमने जिस लड़के के साथ स्पेंड किया था वो कोई और नहीं था बल्कि मैं मैं था और मैं ही तुम्हारे इन दोनों बच्चों का रियल बाप हूँ। तो इस बात को सुनकर एना बहुत ज़्यादा शॉक हो जाती है और उसके बाद उससे कहने लग जाती है कि तुम सच बोल रहे हो। तो तभी वो उसे बोलता है कि हाँ बिल्कुल सच बोल रहा हूँ। इसी तरीके से वो डिसाइड करते हैं कि अब वो दोनों के दोनों एक दूसरे से शादी कर लेंगे। फाइनली वो दिन आ जाता है जब ये दोनों के दोनों एक दूसरे से शादी करने वाले थे और हमारी जो एना होती है एक ब्यूटीफुल सी ड्रेस पहन कर स्टेफन के पास आती है, जहाँ पर ये दोनों के दोनों एक दूसरे से प्रॉमिस करते हैं कि अब ये एक दूसरे के साथ कभी भी नहीं छोड़ेंगे और हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे। इतने में हम, हमारी जो एना होती है उसे वॉमिटिंग जैसा फील होने लग जाता है। तब जाकर उसे पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है और इसी तरीके से एक हैप्पी एंडिंग के साथ हमारा ये ड्रामा खत्म होता है। सो आई होप गाइस कि आपको ये ड्रामा पसंद आया हो। मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में नए ड्रामे के साथ। तब तक के लिए बाय।